दूस्तों क्या आप इस नवरात्रे या फिर इस दिवाली कर रहे हैं एक सूपर हीट कार की प्लैनिंग और आप चाह रहे हो कि उस सूपर हीट कार पर डिसकॉंड भी आपको काफी अच्छा देखने को मिल जाए और इससे कई ज़्यादा खुसकवरी वाली बात ये है कि स्पावन तेवार के दौरान इस कारों पे आपको मिल रहा है बंपर डिसकाउंट तो वीडियो छोड़ कर कहीं जाएगा नहीं क्या पता आपकी फैवरेट कार इस साथ कारों के लिस्ट में सामिल हो तो उससे पहले वेलगम टू आवर चैनल स्मार्ट कार रिव्यू दोस्तो क्या हाल चाल हैं आपके आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखना तो चलिए पहली नमबर पे जो कार आती है वो कार है स्कौड़ा की कुसाक दोस्तो अगर आप एक मीट सैज आईस भी लेने की मिल जाते हैं और कार का लुक भी काफी ज़्यादा मीट सैज भी सेग्मेंट के अंदर काफी नेक्स्ट लेवल का रखा गया है वहीं इस कार के डिसकॉंड के मामले में बात करें तो 55,000 तक का आपको इस कार पे बंफर डिसकॉंड देखने को मिल रहा है जिसमें आपको स्क कारों पे काफी अच्छा डिसकॉंड दिया जा सकता है और इंडिया के अंदर स्कॉडा की कुशाक वेटिंग पिरियेट में भी काफी कम है तो अगर आप इस कार को वाय करते हैं तो जल्दी से जल्दी आप इस से स्कॉडा की कुशाक को इस दिवाली अपने घर ले जा सकत तो अहीं अगर आप इस अक्टूबर या फिर दिसंबर के डिस्कॉंट की बात करों तो ट्रैवल के अंदर आपको उसके उपर मिल जाता है काफी अच्छा डिस्कॉंट देखने को मिल रहा है जिसमें आपको 50,000 तक का डिस्कॉंट ओफर किया जा रहा है जिसमें सामिल है आप एक सस्ती 7-seater MPV की प्लाइनिंग कर रहे है तो ये तहुआरो का बंपर डिस्कॉंट में रिनोल्ड ट्रैवल आपके लिए बेस्ट च्वाइस हो सकता है और इस कार का मुकाबला इंडियन मार्केट के अंदर मारूती सुजुकी अर्टिगा और किया की क्रेंज जैसे बेतरीन कारों से ठक्कर किया जाता है और वैसे भी MPV के मामले में ये कार बहुत ही अपने सेग्मेंट के अंदर बहुत ही कम कीमत में आती है वही प्रैजिंग में रिनोल्ड की ट्रैवल 5.92 लेक से स्कार्टिंग होकर 8.51 लेक तक को एक्स औरुमिन डेली आपको नजर वही अब आती है नेक्स्ट कार की बात तो वो कार है टाटा की हैरियर और टाटा की सफारी दोस्तो अभी के टाइम में टाटा की इन दोनों जवरदस्त कारों पे आपको तगरा डिसकांट ओफर किया जा रहा है दोस्तो इन दोनों ही कारों के उपर आपको 40,000 तक का एक्से तो देफिनेटली वो आपको अपने तरब से ज़्यादा से ज़्यादा डिसकॉंट देने की कोशिस करेंगे वहीं प्राइजिंग टाटा की हैरियर इंडियन मार्केट के अंदर 14.69 लेक से स्टार्टिंग होकर 22.19 लेक तक को एक्स और विन देली नजर आएगी वहीं टाटा नहीं कारों बिलकुल ही ज़्यादा परफेक्ट और अभी के टाइम में इन दोनों कारों के आपको तीन एडिसन देखने को मिल जाता है जो कि है एक डार्क एडिसन, काजी रंगा एडिसन और अभी जो फिलाल में लांच हुई है जो कि है जेट एडिसन, तीनों ही मोडल का दोस्तों अब बात आती है नेक्स्ट कार की बात वो कार है हुंड़ाई आई टैन नौाइस टर्बो मोडल दोस्तों बड़ी कारों के साथ रात अगर आप एक छोटी कार की प्लैनिंग भी कर रहे हैं तो इस कार के ऊपर आपको पूरे 50,000 तक का डिसकॉंट ओफर किया जा तो इस 50,000 डिसकॉंट के अंदर आपको देखने को मिल जाता है 35,000 तक का कैस्ट डिसकॉंट दिया जा रहा है जैसा कि आप अपने स्क्रीन पर देख पा रहे होगे और 10,000 तक का आपको एक्शेंज बॉनस डिसकॉंट ओफर किया जा रहा है और 5,000 तक का आपको कॉफरेट बेनिफिट भी डिसकॉंट ओफर किया जा रहा है तो अगर आप आप आई टैन नौइस डर्बो मोटल को खरीते हैं परचीस करते हैं तो आपको पूरा 50,000 तक का फायता देखने को मिलने वाला है वैसे इस कार की प्राइज इंडियन मार्केट के अंदर 8.2 लेक से स्टार् की हो सकती है और वहीं इस कार में आपको जादा से जादा बेटिंग पिरियड भी देखने को नहीं मिलता है दोस्तो जितना मैंने आपको वीडियो के अंदर डिसकॉंट ओफर बता है उससे भी जादा आपको डिसकॉंट मिल सकता है लेकिन उसके लिए आपको अपने एरिय 300SB के लेवल में अभी इंडियन मार्केट में कई गाड़ियां बेहतरियन लोग के साथ आज भी है लेकिन आज भी XGB 300SB सेलिंग में अपने उपर की रैंक की जगा बना कर रखी है वहीं डिसकॉंट के मामने में इस कार के उपर आपको पूरे 62,000 रुपीज तक का आपको डि और ये ओफर XGB 300SB की W8 मोडल पर ही देखने को मिलने वाला है और वहीं इस कार का मुकाब्रा किया की सोनेट, हुंड़ाई की वेन्यू, टाटा की नेक्सवन जैसे बैतरीन कारों से किया जाता है और इस कार की प्राइज 8.4 लेसे स्टार्टिंग होकर 14.7 लेक तक को चली जाती है तो आपको ड्राइविंग का खूब अच्छा फील लेना है तो आप XGB 300SB के साथ जा सकते हैं वहीं आप आती है नेक्स्ट कार की बात तो वो कार है जीप की कमपास दोस्तों ये कार काफी ही बैतरीन है और लुक्स में गुड लेवल की है लेकिन इस कार की प्रैज XGB से बात करके यानि उनको मना कर आप पूरे इस कार पे एक लाख रुपे तक का डिस्काउंट पा सकते हैं वहीं अगर आप इसका पैट्रोल वेरियंट को परचेस करते हैं तो उसके उपर आपको पूरे 60,000 रुपीज तक का वेनिफिट मिल जाएगा और वहीं अगर आप डीजल में मैनुवल ट्रांस्विर्शन चीए तो उसके उपर आपको पूरे 80,000 रुपीज तक का वेनिफिट मिल जाएगा लेकिन टोटली डिपेंड करता है आपके एरिया के डीलर के उपर जैसा कि आपको मैंने बता दिया है उसके लिए आपको डीलर को थोड़ा मनाना पढ़ सकता है तो दोस्तों आपको इन कारों में सबसे बेतरीन कार कौन सी लगी हमें कमेंट वाक्स में जरूर बताना और आप इस सुब तेवारों के अपसर पे कौन सी कार को अपने घर ले जाना पसंद करोगे हमें कमेंट वाक्स में जरूर बताना इसी के साथ अगर तो अपनी तरब से एक लाइक जरूर करना, अपना केमती समय देनी के लिए ठाइंची सो माज धन्यवाद, मिलते हैं आप से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप अपना ख्या लखना,